तो दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं जी जो RPF की ओर से नई भर्ती आ रही है, इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जे भी आउट हो चुका है। साथ में इसमें आप देख सकते हैं जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई है एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए, वो मांगी गई है टेंथ क्लास, यानी कि आपके पास कम से कम दसवीं पास की मार्कशीट होनी चाहिए अगर आप इस भर्ती में अप्लाई करना चाहते हैं तो। जय हिंद दोस्तों, स्वागत आपका हमारे YouTube channel new सरकारी जॉब्स में। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे जो RPF की नई भर्ती आ रही है इसकी वैकेंसी की डिटेल्स के बारे में। महिला एंड पुरुष दोनों के लिए जो भर्ती आ रही है RPF की ओर से, एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में अगर हम बात करें तो आपके पास कम से कम दसवीं पास की मार्कशीट होनी चाहिए अगर आप इस भर्ती का एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना चाहते हैं तो। ये जो भर्ती आ रही है ये ऑल इंडिया के लिए सीधी भर्ती आ रही है, मेल एंड फीमेल दोनों इसमें अप्लाई कर सकते हैं। चाहे आप इंडिया की किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं, आप इसमें अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। इन सब चीज़ों के बारे में डिटेल में हम इस वीडियो में बात करेंगे, लेकिन ये बताने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल न्यू सरकारी जॉब्स को, जॉब्स के रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ये जो RPF की ओर से नई भर्ती आ रही है इसकी वैकेंसी की डिटेल्स के बारे में। तो इसमें आपको इंडस्ट्री इंस्पेक्टर की टोटल 103 वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी। ड्यूटी इंस्पेक्टर की आपको 114 वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी। टेक्निकल असिस्टेंट की आपको 14 वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी। टैक्स असिस्टेंट की आपको 117 वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी। एंड इसके बाद अगर हम बात करें तो क्लरिकल टाइपिस्ट की आपको पाँच सौ बावन वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी। एंड टोटल वैकेंसी की अगर हम बात करें जो RPF डिपार्टमेंट की ओर से एडवर्टाइजमेंट की गई है वो की गई है टोटल 900 वैकेंसी। तो ये बात होगी इस भर्ती की वैकेंसी की डिटेल्स के बारे में। इसके बाद हम बात कर लेते हैं जो RPF की ओर से नई भर्ती आ रही है इसमें आपका जो फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा उसमें मेल कैंडिडेट्स के लिए क्या क्राइटेरिया एंड फीमेल कैंडिडेट्स के लिए क्या क्राइटेरिया। सबसे पहले हम रनिंग टेस्ट के बारे में बात कर लेते हैं। तो मेल कैंडिडेट्स को 1600 मीटर की रनिंग करनी होगी 5 मिनट 45 सेकंड में। इसके बाद फीमेल कैंडिडेट्स को 800 मीटर की रनिंग करनी होगी 3 मिनट 40 सेकंड में। इसके बाद लॉन्ग जंप टेस्ट के बारे में अगर हम बात करें तो मेल कैंडिडेट्स को 4.20 मीटर का लॉन्ग जंप लगाना होगा, वही फीमेल कैंडिडेट्स को 2.74 मीटर का लॉन्ग जंप लगाना होगा। हाई जंप टेस्ट की अगर हम बात करें तो मेल कैंडिडेट्स को मिनिमम 1.14 मीटर का हाई जंप लगाना होगा, वही फीमेल कैंडिडेट्स के बारे में अगर हम बात करें तो फीमेल कैंडिडेट्स को 0.91 मीटर का हाई जंप लगाना होगा। तो ये बात होगी इस भर्ती के फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट के बारे में। और फ्रेंड्स, अगर आपने जो हमारा टेलीग्राम चैनल है वो ज्वाइन नहीं किया हुआ तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं।
इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने का फायदा आपको ये होगा कि जो भी जॉब की न्यू नोटिफिकेशन आएगी उसकी लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले इसी चैनल पे मिल जाती है। सो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए हमारे टेलीग्राम चैनल को, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों इसके बाद हम बात कर लेते हैं ये जो RPF की ओर से नई भर्ती आ रही है इसके नोटिफिकेशन के शॉर्ट में ओवरव्यू के बारे में। तो ये जो भर्ती आ रही है ये रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स यानी कि RPF की ओर से नई भर्ती आ रही है। नेम ऑफ दी पोस्टर्स की अगर हम बात करें तो इस भर्ती में आपको industry inspector, duty inspector, technical assistant, tax assistant and clerical typist जैसे सभी पोस्टर्स आपको इस भर्ती में देखने के लिए मिलेगी। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी की अगर हम बात करें जो RPF की ओर से एडवर्टाइजमेंट की गई है वो की गई है टोटल 900 वैकेंसी। इसके बाद इस भर्ती में जो अप्लाई मोड रहेगा वो रहेगा ऑनलाइन। आपके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल किए जाएंगे, आप अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। जॉब लोकेशन की अगर हम बात करें तो ऑल ओवर इंडिया आपकी पोस्टिंग की जाएगी अगर आपका इस जॉब में फाइनल सिलेक्शन हो जाता है तो। इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि इस भर्ती में कौन से कैंडिडेट इस भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे। तो ऑल इंडिया के मेल एंड फीमेल कैंडिडेट इस भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे। चाहे आप इंडिया की किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं, आप इसमें अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आपके पास कम से कम 10वीं पास की मार्कशीट या 12वीं पास की मार्कशीट आपके पास होनी चाहिए। इनमें से आपके पास कोई एक मार्कशीट होनी चाहिए अगर आप इस भर्ती का एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना चाहते हैं तो। एज लिमिट क्राइटेरिया के बारे में अगर हम बात करें तो अगर आप जनरल कैंडिडेट्स हैं, जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपकी जो एज है वो 18 से 25 साल के बीच बीच में होनी चाहिए। वहीं पे कुछ कैंडिडेट्स के लिए जहां पे रिलैक्सेशन भी दी गई है इस भर्ती में, जैसा कि जो कैंडिडेट ओबीसी से बिलोंग करते हैं उनके लिए 3 साल की रिलैक्सेशन दी गई है। वहीं जो कैंडिडेट एससी या एसटी से बिलोंग करते हैं उनके लिए 5 साल की रिलैक्सेशन आपको मिलेगी एज लिमिट में। इसके बाद हम बात कर लेते हैं मंथली सैलरी के बारे में कि अगर आपका इस जॉब में सिलेक्शन हो जाता है तो मंथली सैलरी आपको कितनी दी जाएगी इस जॉब में। तो जो मंथली सैलरी आपको मिलेगी इस जॉब में वो मिलेगी 18,000 से लेकर 63,200 तक आपको मंथली सैलरी दी जाएगी इस जॉब में अगर आपका इस जॉब में सिलेक्शन हो जाता है तो। इसके बाद हम बात कर लेते हैं इस भर्ती को लेकर कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। तो जो स्टार्टिंग डेट है एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए वो है 23 दिसंबर 2021, यानी कि 23 दिसंबर से इसके जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है वो लगना स्टार्ट हो जाएंगे। और जो लास्ट डेट है एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए वो है 11 जनवरी 2022, यानी कि नेक्स्ट मंथ 11 जनवरी तक इसके जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिल किए जाएंगे। एप्लीकेशन फॉर्म की फीस के बारे में अगर हम बात करें तो अगर आप जनरल कैंडिडेट्स हैं, यानी कि अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपकी जो एप्लीकेशन फीस लगेगी एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए वो लगेगी तीन सौ चौरानवे रुपये।
वहीं अगर आप ओबीसी, एससी, एसटी इन कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपकी जो एप्लीकेशन फीस लगेगी एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए वो लगेगी दो सौ चौरानवे रुपये। तो ये बात होगी इस भर्ती के शॉर्ट में ओवरव्यू के बारे में। इसके बाद अगर हम बात करें कि अगर आप एलिजिबल हैं और अप्लाई करना चाहते हैं इस भर्ती के लिए, देन आपके पास कौन-कौन से डॉक्यूमेंट होना जरूरी है। तो सबसे पहले तो आपके पास अपना date of birth proof certificate होना चाहिए। एजुकेशन सर्टिफिकेट में आपके पास कम से कम दसवीं या बारहवीं पास की मार्कशीट होनी चाहिए। इसके अलावा अगर आपके पास कोई अदर क्वालिफिकेशन या एक्सपीरियंस है आप वो भी अप्लाई कर सकते हैं एप्लीकेशन फॉर्म के साथ। इन सभी डॉक्यूमेंट्स के साथ साथ आपके पास अपना आधार कार्ड या पैन कार्ड होना चाहिए एज आइडेंटिटी प्रूफ। और अगर आप एस सी, एस टी या ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो आपके पास अपना कास्ट सर्टिफिकेट भी होना चाहिए। चार पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ होने चाहिए लाइट कलर बैकग्राउंड में। तो अगर आपके पास जैसे भी डॉक्यूमेंट्स हैं तो आप सक्सेसफुली अप्लाई कर सकते हैं इस भर्ती के लिए। इसके बाद अगर हम बात करें कि अगर आप इस भर्ती के बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं, जैसा कि इस भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन पाना चाहते हैं, या फिर इस भर्ती में ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हैं, या फिर हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना चाहते हैं, तो इन सभी के लिंक आपको हमारी वेबसाइट पे मिल जाएंगे। वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप हमारी वेबसाइट पे जाके सब चेकआउट कर सकते हैं इस भर्ती के बारे में। और दोस्तों, जो इंडियन आर्मी की ओर से नई भर्ती आ रही है, अगर आपने वो वाली वीडियो नहीं देखी हुई तो आप वो वाली वीडियो भी देख सकते हैं। इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में अगर हम बात करें तो आपके पास कम से कम दसवीं पास की मार्कशीट होनी चाहिए अगर आप इस भर्ती में अप्लाई करना चाहते हैं। तो जो जो भर्ती आ रही है, जो पूरे भारत के लिए सीधी भर्ती आ रही है इंडियन आर्मी की ओर से, इसमें मेल एंड फीमेल दोनों कैंडिडेट इस भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे। ज़्यादा जानकारी के लिए आप वो वाली वीडियो भी देख सकते हैं, उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।